Q1. From new equations by carrying out the action remaining packets on both sides of the equations. तो multiplying by 2, यह जो equation दिया है, इस equation को हम 2 से multiply करके, बोच साइट 2 से multiply करके, एक new equation फर्म करेंगे, वह ही होगा असका answer. तो 1 question में क्या दिया है, 2x plus 3 equal to 13, तो उसका solution इसे होगा, 2x plus 3 equal to 13, तो यह जो 2x plus 3 है, equal to 13 है, दोनों साइट हम क्या करेंगे, 2 से multiply करेंगे, तो next क्या होगा, इस 2 की साथ इसको multiply करेंगे, 4x होगा, next इस 2 की साथ इसको multiply करेंगे, 6 होगा, में पॉजिटिव साइन है पॉजिटिव साइन लिखेंगे नेक्स इन दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे तो 26 होगा यह हो गया new equation question 2 इस question में 5 को add करने के लिए बोला है तो हम इसको लिखेंगे 321 तो इस तरफ हम 3 plus 5 ऐसे लिखेंगे और 21 plus 5 लिखेंगे इसमें 3y minus यह है तो ऐसे करने से ही इसका solution आजाएगा तो 3y होगा इन दोनों को subtract करेंगे तो plus 2 आएगा और इधर कितना रहेगा 26 यह आएगा इसका new equation तो हम इसको क्या करेंगे 5x plus 14 subtract 6 करेंगे और 24 subtract 6 करेंगे क्योंकि डूनों दोरब subtract करना पड़ेगा तो इसको जब हम subtract करेंगे तो इससे कितना आएगा 8 तो 5x plus 8 equal तो इसमें कितना आएगा 18 आएगा question 4 10y plus 6 equal to 36 तो इसको dividing by 2 बोला है तो हम क्या करेंगे 10y plus 6 को 2 से divide करेंगे और 36 को भी 2 से divide करेंगे तो next क्या करेंगे यह तो 10y है इसको 2 से divide करेंगे यह plus इन इदर लिखेंगे 6 को भी 2 से divide करेंगे equal to 36 by 2 अभी हम cancel करेंगे 2 5 जा 10 होगा and 2 3 जा 6 होगा 2 into 18 equal to 36 तो next equation क्या रहेगा 5y plus 3 equal to 18 यह होगा new equation equation 5 5 plus 4x equal to 21 है multiplying by 3 इसको भी multiply करेंगे कितना थी से तो इसको इसके सारöre करेंगे तो 15 आएगा plus क्या क्या इसको इसके सारö multiply करेंगे तो 12x है next क्या आएगा इन लूनों को multiply करेंगे तो 63 आएगा यह होगा new equation ती हम subtract करेंगे 8 plus 7x minus 4 करेंगे और इधर क्या करेंगे 29-4 करेंगे इस होगा 7x तो 8 से जब 4 सबस्ट्रेक होगा तो प्लास को रहेगा इधर और इधर आएगा 25 यह होगा अज़का new equation from इसे है तो अगर हम चाहे तो इसे भी लिख सेकते हैं और 4 प्लास 7x इक्वेल टो 25 इसे भी लिखेंगे तो कोई problem नहीं होगा यह भी answer हो सकते है question 2 solve each of the following equation and check your solution by substituting its value in the equation so यह equation दिया है तो इसको हम अगर easy टरीक से करेंगे तो matter 1 में अगर हम करना चाहे तो इसे भी कर सकते है 6 equal to 3a minus 3 तो इधर 6 रहेगा 3 into a equal to 3a 3 into 3 equal to 9 so minus रहेगा next क्या रहेगा 3a इधर रहेगा इसको इस तरफ लाएंगे तो 15 होगा तो next a equal कितना होगा 15 by 3 होगा इसको cancel करेंगे तो 5 रहेगा तो a का value आएगा 5 इसको अगर हम check करना साहे तो check ऐसे लिखेंगे तो इसके बाद इसका जो right hand side है इसमें variable है left hand side में नहीं है तो हम क्या करेंगे right hand side को लेंगे right hand side में value है 3a minus 3 इसमें अभी एका value put करेंगे एका value है 5 minus 3 तो value आएगा 3 into 2 so finally value आएगा 6 यह 6 right hand side में है तो इस तरफ हम लिखेंगे RSS और इधर लिखेंगे therefore left hand side equal to right hand side मतलब जो solution a का निकाला है जो a का हमने answer निकाला वो इस equation के लिए सही है इस equation को हम क्या करेंगे balance method से solve करेंगे तो balance method क्या है balance method में solve करने के लिए book में थोड़ा instruction है इसलिए हम इसे करेंगे हम साहे तो पहले जो method मैंने solve किया उसी तरह भी कर सकते है कोई problem नहीं है तो balance method एसा होगा 6 equal to 3 a minus 3 इसमें हम क्या करेंगे जो भी variable होगा मतलब a इसमें variable है तो a को हम क्या करेंगे free करेंगे मतलब बाकी a के साथ 3 इधर multiply होड़ा है तो हम क्या करेंगे 3 इधर divide करेंगे तो इसमें लिखेंगे both side divide करेंगे तो तभी ये equation का value balance होगा तो हम क्या करेंगे तो लिखेंगे dividing dividing both sides by 3 तो 3 से 3 को cancel करेंगे 3 से 6 को cancel करेंगे तो 2 होगा तो 2 equal to कितना आएगा a minus 3 अभी हमने देखा कि a free अभी नहीं है a के साथ अभी क्या हो रहा है 3 minus हो रहा है तो हम क्या कर सकते a 3 plus अगर हम 3 करें तो इसके साथ ये cancel होगा a finally value जाएगा तो हम ऐसे कर सकते है तो both side हम क्या करेंगे 3 add करेंगे तो इसमें लिखेंगे adding 3 to both side तो इस तरह बैलेंस करेंगे तो इन दोनों को add करेंगे तो 5 होगा इन दोनों को जब हम इसमें positive निगेरी फे इन दोनों चला जाएगा है लेकिन left hand side में variable नहीं है तो हम क्या करेंगे यह जो right hand side का जो part है इस part को part में जो a है इसका a value put करके इसको check करके देखेंगे तो 3 a minus 3 होगा तो a का value कितना है 5 minus 3 तो 3 इदर है तो इदर 2 रहेगा into 3 तो finally क्या आएगा 6 यह जो 6 value हमें मिला यह कहां का value है यह right hand side का value है तो हमने solve किया था left hand side finally हमें मिला right hand side का value तो there पर हम क्या लिख सेखते है left hand side equal to right hand side यह हो गया इसका solution इधर negative 2 है अगर हम इसको क्या करेंगे positive 2 add कर देंगे मतलब 4x minus 2 plus 2 अगर adding adding to both sides अगर हम ऐसे करें ऐसे अगर हम करें तो क्या होगा यह जो 4x है यह क्या होगा free हो जाएगा तो next हम क्या click सकते है 8 equal to 4x हो सकता है क्योंकि इन दुनों 0 हो जाएगा next हम क्या करेंगे x को free करने के लिए 4 से divide करेंगे मतलब 4x by 4 8 by 4 ऐसे करेंगे तो इसको इसके साथ divide करेंगे तो 2 आएगा इसको इसके साथ cancel करेंगे तो क्या रहेगा x so 2 equal to x next हम क्या लिख सकते है x equal to 2 अभी हमने इधर क्या क्या dividing both sides by 4 तो ऐसे हम इसको bracket में लिखेंगे इस step में हमने क्या क्या उसको bracket में लिखना पड़ेगा तो अभी हम check करेंगे check कौन सा part लेंगे right hand side का part लेंगे right hand side लेना पड़ेगा क्योंकि इसमें ही variable है इसमें variable नहीं है तो 4x minus 2 तो 4 x का value कितना है 2 है minus 2 तो 8 minus 2 होगा यह होगे right hand side का value therefore हम लिख सकते है कि left hand side equal to right hand side question 3 इस question में हम क्या करेंगे पहले इस 2 को हताएंगे तो इधर 3y plus 3 plus 2 है तो minus 2 अगर करेंगे both side तो क्या होगा यह तो हट जाएगा तो इधर लिखेंगे subtracting 2 from both side next क्या बसेगा 3y plus 3 equal to कितना बसेगा 2 तो अभी क्या करेंगे 3 से divide करेंगे तो 3 से divide करने से यह 3 सला जाएगा 3y plus 3 divided by 3 2 by 3 इस 3 की साथ यह 3 cancel हो जाएगा तो भेलो रहेगा y plus 3 equal to 2 by 3 इधर लिखेंगे dividing अभी हम y को free करेंगे y की साथ जो यह 3 positive है अगर हम negative 3 करेंगे मतलब 3 subtract करेंगे तो y free हो जाएगा तो both side क्या करेंगे minus 3 करेंगे मतलब subtracting 3 from both side तो इसमें रहेगा y equal to 2 3 minus 3 रहेगा तो next इसको हम solve करेंगे y equal to 3 ठीजा कितना हो 2 divided by 3 finally y का value आएगा minus 7 by 3 यह होगा y का value अभी इसको यह y का value मतलब y का solution हमने निकाला यह इस equation का है या नहीं इसको हम check करेंगे तो left hand side का value क्या होगा left hand side equal to 3 y plus 3 plus 2 यह है left hand side का value so 3 y का value put करेंगे minus 7 by 3 plus 3 plus 2 next क्या होगा 3 3 3 is 9 plus 9 minus 7 by 3 plus 2 होगा minus 7 plus 9 equal to कितना होगा 2 by 3 2 plus 2 होगा next इस bracket को हम open करेंगे next इस bracket को हम open करेंगे तो 2 by 3 plus 2 ऐसे रहेगा अगर हम चाहे तो इस line को ना लिखके दरेक इस line भी लिख सकते है हम 3 की साथ 3 को cancel करेंगे तो 2 plus 2 रहेगा 2 plus 2 equal to 4 रहेगा यह हो गया right hand side का value जो right hand side में 4 दिया है वो निकल के आ गया है तो हम क्या लिख सकते है therefore left hand side equal to right hand side 2 equal to 4z plus 4 यह हो गया question 4 तो इस question को पहले हम क्या करेंगे जो multiply हो रहा है इसको divide करके हटा देंगे तो 4z plus 4 divided by 4 तो अगर left hand side में हमने 4 से divide किया तो right hand side में भी 4 से divide करना पड़ेगा तभी equal होगा तो इसकी साथ इसको cancel करेंगे तो 2 रहेगा इसकी साथ इसको cancel करेंगे तो 1 हो जाएगा next left hand side में क्या विलो रहेगा 1 by 2 और right hand side में विलो रहेगा z plus 4 तो 4 को अभी हम क्या करेंगे eliminate करेंगे मतलब 4 को subtract करेंगे लेकिन इसमें हमने क्या क्या 4 से divide किया तो इसको bracket में लिखा हम भी क्या करेंगे इसमें minus 4 करेंगे मतलब subtract by 4 तो minus 4 करेंगे तो इसमें लिखेंगे subtracting 4 from both set so 1 by 2 minus 4 करेंगे तो both set से हम क्या करेंगे minus 4 करेंगे तो इसको 248 minus 8 plus 1 divided by 2 equal to कितना रहेगा Z रहेगा किमगी minus 4 plus 4 equal to cancel हो जाएगा तो इसको जब हम solve करें minus 7 by 2 equal to Z तो Z equal to हम लिख सकते है minus 7 by 2 यह होगया Z का वेलो अभी हम इसको चेक करेंगे 4 Z plus 4 लिखेंगे तो 4 यह Z का वेलो कितना है minus 7 by 2 है plus 4 है 4 into 2 equal to 8 plus minus 7 divided by 2 और इधर पहले रहेगा 4 यह 4 इधर रहेगा 4 बहर का 4 इधर होगा into minus 7 plus 8 2 वेलो कितना रहेगा 1 by 2 रहेगा हम इस 2 से इस 4 को डिवाइड करेंगे तो कितना वेलो मिलेगा 2 मिलेगा तो अब वेलो आएगा तो में लेफ्ट हैंड साइड का वेलो मिल गया है तो हम क्या लिख सेकती है therefore left hand side equal to right hand side question 5 6 equal to 3 b minus 4 तो इस question में हम क्या करेंगे यह जो b की साथ 3 multiply हो रहा है इसको हम क्या करेंगे 3 divide करेंगे तो b minus 4 6 by 3 होगा इदर both side हम क्या करेंगे 3 से divide करेंगे तो इदर लिखेंगे dividing dividing both sides both sides by 3 तो यह होगया statement इस से यह cancel होगा इस 3 से इस 3 को cancel करेंगे 3 से अगर 6 को cancel करेंगे तो 2 मिलेगा so 2 equal to कितना होगा b minus 4 तो अभी b की अभी b से minus 4 हो रहा है तो इस 4 को हम cancel करेंगे क्या करेंगे जब हम 4 यह मतलब b minus 4 के साथ जब हम plus 4 करेंगे और left hand side में भी plus 4 करेंगे जब तब क्या हो जाएगा b free हो जाएगा तो इधर लिखेंगे adding adding 4 to both side तो इस तरफ हम लिखेंगे adding तो इस तरफ हम लिखेंगे adding 4 to both side तो इसके साथ यह cancel होगा तो b equal to कितना निकल के आएगा 6 आएगा now हम लिख सकते है कि b equal to 6 तो 3 हो गया b का value कितना है 6 minus 4 तो 3 6 minus 4 equal to कितना होगा 2 तो इधर हम लिखेंगे 6 right hand side में b का value हमने put किया था तो left hand side का value 6 मिल गया यह हो गया left hand side का value lss तो therefore हम क्या लिख सकते है left hand side equal to right hand side यह गया हम रहा जिएकिक